इस एपिसोड में दोस्तों बात करने वाले हैं dishman carbogen amcis limited के बारे में। अब ये गलत प्रोनाउंस कर रहा हो तो please do let us know in the comment section below. देखो, जो कंपनी का बिजनेस है रिसर्च और मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज के अंदर कंपनी बिलोंग करती है। एंड, uh, यहाँ पे, uh, मार्केटेबल मॉलिक्यूल्स हो गए, स्पेशलिटी केमिकल्स हो गए, विटामिन्स हो गए, तो ये सारी चीज़ें जो है कंपनी बनाती है। इनकी प्रेजेंस काफ़ी सारी जगहों पे है। कंपनी, अ, मार्केट कैप वाइज काफ़ी छोटी है, स्टॉक का पी इस समय दिख नहीं रहा है, मतलब कंपनी लॉस कर रही है। और सेल्स ग्रोथ भी बहुत ज़्यादा लाइकेबल मैं नहीं कहूँगा कि यहाँ पे सेल्स ग्रोथ बहुत ज़्यादा लाइकेबल है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो एक ओवरऑल वर्टिक, वर्टिक, अ, ओवरऑल देख के मि-, मिलते हैं अगर हम सिर्फ इतने से ही पैनल को देखते हैं तो। डिविडेंड रिकॉर्ड देख लीजिए, कुछ खास है नहीं ज़्यादा देखने को इसलिए। एंड, uh, यहाँ पे अगर हम लोग सबसे पहले बात करते हैं सेल्स की, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि हम इस इंडस्ट्री को कैसे देखते हैं। देखो, कोविड के पीरियड की वजह से इनकी सेल्स हैम्पर हुए हैं, वो डेफिनेटली टॉप लाइन के अंदर इफेक्ट दिख रहा है। एंड uh, अगर हम लोग सेल्स ग्रोथ फाइव इयर्स को देखेंगे तो, तो फो-, फिर वो एक गलत, uh, मेट्रिक होगा हम लोग के लिए। सेल्स अगर हम इन जनरल देखते हैं तो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है for a company with a market size of this. Operating profit margin भी सिमिलर एंड पे है। फिर कंपनी को लॉस क्यों हुआ है? क्योंकि इन्होंने बिजनेस से 332 करोड़ रुपया बनाया है, तो इनको जो लॉस है मेजर वो डेप्रीसिएशन की वजह से है। अब देखो, डेप्रीसिएशन एक ऐसी चीज़ होती है, अगर आप लोगों ने अकाउंट्स, अ, जिन जो भी अकाउंट्स जिन्होंने पढ़ी है तो उनको तो बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा। डेप्रीसिएशन हम डेफिनेटली काफ़ी सारी जगहों पे गवर्नमेंट के रूल्स होते हैं एंड काफ़ी सारी जगहों पे जो है डेप्रीसिएशन मैनेजेबल भी होता है। तो जितना हम लोगों ने एटलीस्ट जितना मैंने सी एफ ए के अंदर पढ़ा है तो उसके अंदर ये चीज़ बताई जाती है कि डेप्रीसिएशन जो होती है वो ब्रॉडली आप मैनेज कर सकते हैं, कंपनी के हाथ में होती है, वो किस तरीके से करते हैं। एंड अगर ये लोग थोड़ा सा भी कंजर्वेटिव होके यहाँ पे इन ईयर्स के अंदर डेप्रीसिएशन ज़्यादा दिखाएंगे तो कमिंग ईयर्स के अंदर जो है नेट प्रॉफिट बढ़ेगा क्योंकि डेप्रीसिएशन कम होगी। तो आप वैसे करके देख सकते हैं। तो दोनों तरीके हैं मतलब देखने के। यहाँ पे अगर आप उसके बाद देखेंगे इन्हें मेन जो है डेप्रीसिएशन का ही प्रॉब्लम है। अदर इनकम तो ये एक्सेप्शनल आइटम्स होंगे मोस्ट प्रॉब्ली, इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। इंटरेस्ट कॉस्ट बढ़ी है लास्ट ईयर में, ये डेट अभी हम लोग बैलेंस शीट पे जाएंगे तो वी विल डिस्कवर दैट। बट आपको ये देखना है कि बॉटम लाइन के अंदर अभी नेगेटिव रिजल्ट्स आए हैं, तो यहाँ से जो फर्दर अपवर्ड फैक्टर्स होगा, जो स्टॉक को यहाँ से, जो स्टॉक प्राइस यहाँ से शिफ्ट कर सकता है, उसके लिए आपको रिजल्ट्स का बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। बोरोइंग्स इन्होंने 400 करोड़ के और ऐड करे हैं। इतना ज़्यादा कैपेक्स कर रही है इस समय company, long term borrowing short term borrowings दोनों ही ऐड किए गए हैं द्वारा कंपनी के द्वारा। लीज लाइबिलिटीज कम करें, अगर इतना कैपेक्स कर रही है कंपनी तो definitely they must have some plans. And वो किस तरीके से जाएगा, अ, किस तरीके से टर्न आउट होगा, तो ये कहना अभी बहुत मुश्किल है। बट अगर देखो, डेट कई कंपनीज के लिए एक बहुत ही ऐसी चीज़ बन के आती है जो उनको एकदम से ग्रो करवा देता है। अदरवाइज़ वो ऐसी चीज़ बन के आती है कि वो बहुत ज़्यादा कंपनी को प्रॉब्लम में डाल देता है। तो वो स्टोरी कैसी रहेगी इस कंपनी के साथ में, वो कमिंग ईयर्स ही बताएंगे। प्रमोटर्स के पास में 59.32% ऑफ द कंपनी है। एफ आई आईज ने अट्रैक्टिवली स्टेक बढ़ाया है इस कंपनी के अंदर, पब्लिक के पास में स्टेक कम हुआ है, which is a good thing. And जो वेल्दी इन्वेस्टर्स इस कंपनी को होल्ड करते हैं वो आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। आइए चार्ट्स पर डिस्कशन कर लेते हैं। It was listed back in 2017 and एक डाउन ट्रेंड चलता हुआ आ रहा है, तो इसको नोटिस करिएगा डेफिनेटली। ये 200 के आसपास के लेवल्स जो हैं उस पर अब हो सकता है मीट करे, तो ये लेवल्स आपको मुझे लगता है देखना खास चाहिए। सेकेंडली, यहाँ से स्टॉक के अंदर ये ट्रेंड जब ब्रेक होगा तभी मैं पर्सनली पोजीशंस बनाने में ज़्यादा इंटरेस्टेड रहूँगा। अदरवाइज जब तक ये ट्रेंड चलता है तब तक स्टॉक्स में प्रॉब्लम होती है, तो वो एक फैक्टर है। बट 230 के ऊपर it should be good and 230 के ऊपर जो रेजिस्टेंस है वो स्टॉक में अभी मेनली एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है जो स्टॉक ने काफ़ी बार ब्रेक करने की कोशिश करी भी है बट सस्टेन एक भी बार नहीं कर पाया, तो आपको ये चीज़ यहाँ पे देखनी चाहिए। तो अभी अगर देखो सी एम पी पे पोजीशंस बना रहे हैं, क्योंकि काफ़ी सारे जने एक चीज़ नोटिस करेंगे, थोड़े सुंदर तरीके से डिज़ाइन करते हैं यहाँ पे, तो आप देखो एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न भी जो है बनता हुआ नजर आ रहा है एंड पता नहीं <laughs> हम इसे क्यों नीचे ले गए, बट एनीवेज एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न भी बनता हुआ नजर आ रहा है जो कि एनडी होगा समवेयर क्लोज राउंड टू 260 के आसपास में, तो वो भी एक जोन जो है कंसिडर करने वाला रहेगा। बट अभी it has a long way to go, तब तक आपको एक नए अपडेट के साथ में we'll present a new update to you guys. उसके लिए बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है एंड आई जेन्युइनली होप कि आपको एपिसोड पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा स्पेशली। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, it helps a lot. And हम लोग फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।